दोस्तों एक न्यू YouTube channel शुरू से अच्छा खासा ग्रो करने के लिए आपको 8 सीक्रेट टिप्स आपको फॉलो करना होगा, तो भी जाके आपकी चैनल आप ग्रो कर सकते हो। जैसे कि tips for starting a YouTube channel, ये आपको स्टार्टिंग में ये टिप्स जो है आपको फॉलो करना होगा, तो भी जाके आपकी चैनल जो है आप शुरू से ग्रो कर पाएंगे। ऐसा नहीं कि मैं YouTube पर बिल्कुल ही नया हूँ, मेरा एक YouTube पर चैनल है जिस चैनल से मेरा ऑलरेडी इनकम हो रहा है, वो भी दोस्तों 2 साल से मेरा इनकम हो रहा है। तो उस चैनल का नाम है Digital Sahid Point। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो ये 8 सीक्रेट टिप्स क्या होता है आज आप लोगों के साथ मैं ये चीज़ शेयर करने वाला हूँ। अगर आप मेरे से ज़्यादा YouTube के बारे में जानते हो तो भाई आप ये वीडियो स्किप करके जा सकते हो। तो चलिए सबसे पहले मैं स्क्रीन रिकॉर्ड के माध्यम से आप लोगों को मैं दिखाना चाहूँगा। जैसे कि मैंने स्क्रीन रिकॉर्ड जो है ऑन किया है, सबसे फर्स्ट यहाँ आप देख सकते हो जैसे कि tips for starting a YouTube channel. जब आप स्टार्ट करते हो तो आपको ये 8 सीक्रेट टिप्स आपको फॉलो करना होगा और ये एक नया YouTube channel के लिए मस्ट इम्पोर्टेंट ये सीक्रेट टिप्स होता है। जैसे कि दोस्तों यहाँ नंबर 1 आप देख सकते हो, pick the right channel name. जो चैनल का नाम आप रखते हो आपको ऐसा एक यूनिक नाम आपको पिक करना होगा, यानी कि उठाना होगा और उस नाम से आपको चैनल बनाना होगा। सेकंड जो ऑप्शन है यानी कि देखिए pick the right niche. Niche क्या होता है दोस्तों, आपको ऐसा एक यूनिक चीज़ आपको ढूंढना पड़ेगा कि उस चीज़ों के ऊपर आपको वीडियो बनाना है। जैसे कि एक ही चीज़ों के ऊपर आपको वीडियो अपलोड करना है। फॉर एग्जांपल जैसे कि मैं YouTube tips and tricks इस चैनल पर प्रोवाइड करता हूं तो मैं सिर्फ वही चीज़ मुझे प्रोवाइड करना होगा। अदरवाइज़ अगर मैं बीच बीच में ब्लॉग वीडियो अपलोड कर देता हूं तो इसको निश नहीं कहा जाता है। निश एक ही चीज़ को कहा जाता है, यानी कि कुल मिला के एक ही कैटेगरी में आपको वीडियो अपलोड करना है। अगर आप फेसबुक के रिलेटेड वीडियो अपलोड करते हो तो आपको सिर्फ फेसबुक के रिलेटेड वीडियो अपलोड करना होगा, तो भी जाके YouTube की जो एल्गोरिदम है, एल्गोरिदम के साथ आपकी जो चैनल है कनेक्ट हो पाएगा और आपके चैनल आप जल्द से जल्द ग्रो कर पाओगे। नेक्स्ट यानी कि थर्ड जो पॉइंट है दोस्तों, देखिए सेट एक कंसिस्टेंट पोस्टिंग शेड्यूल, यानी कि जब आप चैनल शुरुआत करते हो, शुरुआत करने के बाद तो आप तो ज़रूर आपके चैनल पर वीडियो अपलोड करते होंगे, तो वीडियो अपलोड करने की एक टाइम टेबल आपको शेड्यूल करना पड़ेगा। यानी कि अगर आप हफ्ता में 2 वीडियो अपलोड करते हो या 3 वीडियो अपलोड करते हो तो ये तीनों वीडियो हफ्ता में अपलोड होना चाहिए। और जब अपलोड करते हो, अपलोड करने की एक फिक्स्ड टाइम आपको शेड्यूल करना पड़ेगा। यानी कि हो सकता है आप शाम 6 बजे, 5 बजे, 7 बजे, कोई भी एक टाइम आपको शेड्यूल करना पड़ेगा, उस टाइम पर वीडियो अपलोड होना चाहिए। इसको कहा जाता है set a consistent posting schedule.
फोर्थ जो है दोस्तों देखिए, मेक स्मॉल और इम्प्रूवमेंट इन वेरी वीडियो, यानी कि आप शुरुआत में आपको ज़्यादा लॉन्ग वीडियो नहीं बनाना है, आपको मतलब नॉर्मली एक वीडियो क्रिएट करना है। जैसे कि आप YouTube पर बिल्कुल नया हो और जब आप वीडियो बनाते हो, अगर मान लीजिए आप लॉन्ग वीडियो बना दिया है तो लोग आपके ऊपर विश्वास नहीं करेंगे, लोग आपको बिलीव नहीं करेंगे कि सच में आप ऑडियंस को कुछ सिखा पाओगे। इसलिए आपको शॉर्ट शॉर्ट वीडियो अपलोड करना है। शॉर्ट का मतलब यह नहीं कि आपको शॉर्ट वीडियो अपलोड करना है, आप जितना हो सके जैसे कि चार मिनट पाँच मिनट की अंदर अंदर आपको वीडियो शूट करना है। फाइव जो ऑप्शन है दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो, जैसे कि फाइव जो ऑप्शन है use a relevant keyword in video titles. जब आप वीडियो अपलोड करेंगे तो अपलोड करने के साथ ही साथ एक टाइटल देना होगा, आपको भी पता है। तो ये जो टाइटल है दोस्तों, जब आप वीडियो शूट करते हो, वीडियो शूट जब करते हो, जैसे कि मैं अभी वीडियो शूट कर रहा हूँ, तो इस वीडियो के अंदर मैंने ऑडियंस को क्या-क्या बताया है, आप लोगों को मैंने क्या-क्या बताया है, उसी के रिलेटेड मिलते जुलते कीवर्ड होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल मैंने ये सेटिंग्स के बारे में बात कर रहा हूँ, टिप्स के बारे में बात कर रहा हूँ, तो मतलब ये चीज़, चीज़ जो है इसके रिलेटेड यानी कि मिलते जुलते टाइटल जो है लिखना होगा, तो भी जाके आपकी जो थंबनेल है और आपकी जो टाइटल है वीडियो की, दोनों में मैच करेगा और मैच करने से आपकी थंबनेल की जो इंप्रेशंस क्लिक थ्रू रेट होता है काफ़ी ज़्यादा होगा और इसके लिए आपकी वीडियो पर ज़्यादा व्यूज़ आने के चांसेस होता है। सिक्स ऑप्शन जो है दोस्तों यहाँ आप देखिए, use relevant keyword in video description, यानी कि आप जिस टॉपिक के ऊपर वीडियो अपलोड कर रहे हो उस टॉपिक के रिलेटेड आपको डिस्क्रिप्शन पर भी कीवर्ड लिखना होगा। जैसे कि मान लीजिए आपने एक वीडियो बनाया है how to make a YouTube channel, तो ये जो रिलेटेड कीवर्ड होता है how to make a YouTube channel, YouTube channel कैसे बनाए, ये जो रिलेटेड मिलते जुलते जो कीवर्ड है वीडियो की डिस्क्रिप्शन पर भी आपको डालना होगा चैनल जो है जल्द से जल्द ग्रो करने के लिए। तो इसको कहा जाता है use relevant keyword in video description. तो आप समझ लिया होगा। इसके बाद सेवेंथ जो पॉइंट है देखिए, seven point link to important info in the video description. जैसे कि आपने YouTube पर तो वीडियो अपलोड करते हो, कुछ ऑडियंस की कुछ प्रॉब्लम है और आपके साथ कनेक्ट करना चाहता है ऑडियंस, यानी कि कांटेक्ट करना चाहता है, तो क्या आप तो मोबाइल नंबर नहीं दे सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको आधार यानी कि अन्य आपको आ, कुछ लिंक देना होगा। जैसे कि Facebook link आप दे सकते हो, Twitter link आप दे सकते हो, Instagram link आप दे सकते हो, Telegram Link आप दे सकते हो, फेसबुक पेज का लिंक आप दे सकते हो। जैसे कि ऑडियंस जब ज़रूरत पड़ेगा तब तो फेसबुक के थ्रू आपको मैसेज कर पाएंगे या ट्विटर के थ्रू आपको मैसेज कर पाएंगे। इसके लिए आपको इम्पोर्टेंट लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर देना होगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर लिंक जब दे आप डालने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ बार बार डालने की ज़रूरत नहीं है। चैनल की जो सेटिंग है, सेटिंग जाके आप एक बार से ये लिंक सेट कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों एट जो ऑप्शन है, जैसे कि eight option set your channel tag. देखिए एक वीडियो अपलोड करने के साथ ही साथ सर्चेबल टैग आपको इस वीडियो के नीचे देना होगा, यानी कि हर एक क्रिएटर्स टैग लगाते हैं, टैग की वजह से वीडियो रैंक करता है, टैग की वजह से वजह से YouTube की जो सर्च है सर्च पर वीडियो चला जाता है, टैग की वजह से सब कुछ होता है, यानी कि एक वीडियो वायरल भी हो सकता है। तो सब कुछ ये टैग से होता है। तो टैग आपको दोस्तों फाइंड करके सर्चेबल टैग आपको फाइंड करना होगा और आपकी वीडियो की जो टैग लिस्ट है, जहाँ पर टैग है वहाँ आपको टैग डालना होगा। तो भी जाके लोग जब YouTube पर आके सर्च करेंगे how to make a YouTube channel या YouTube channel कैसे बनाए या Views kaise badhaye, जिस टॉपिक के ऊपर आप वीडियो बनाते हो उस टॉपिक के रिलेटेड आपको टैग उस वीडियो की टैग लिस्ट पर आपको टैग देना होगा। तो भी जाके लोग जैसे ही आप सर्च करेंगे तो आपकी वीडियो हो सकता है सामने आ, आने के चांसेस होता है। सो दोस्तों ये आठ जो सीक्रेट टिप्स है आपको हमेशा याद करना पड़ेगा। जितना दिन आप YouTube पर काम करोगे उतना दिन आपको ये आठ सीक्रेट टिप्स आपको फॉलो करना होगा। अगर ये चीज़ फॉलो नहीं करते हो तो आपकी चैनल ग्रो होने में काफ़ी टाइम लग सकता है, अदरवाइज़ आपकी चैनल मतलब डेड भी हो सकता है। सो दोस्तों आई होप ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद है तो लाइक करना है, चैनल पर नया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है। सो दोस्तों आज के लिए वीडियो इतना ही है।